आप लोग इतना सहयोग करते रहेंगे तो ये अमाउंट में हम लोग पहुँच आएंगे आप लोग मेरे लिए भगवान की तरह काम कर रहे हैं जो भी सहयोग किया है चाहे वो एक रूपै से हो, सो रूपै से हो, एक लाग से हो मैं हमेशा आपकी शुक्र गुजार रहूंगी, मैं हाँ जोड़कर सबसे निवेधन करती हूँ कि जैसे आप लोगों ने सहयोग दिया है, जैसे आगे इस सहयोग को बनाए रखे नमश्कार एक बार फिर से स्वागत है आपका लाइफ सिटीज में और मैं हूँ आपके साथ सौमय राठी इस वक्त मैं बैठी हूँ आयांश की मम्मी के साथ और आज हम लोग फिर से हाँ पहुँचे हैं ये देखने के लिए कि लाइफ सिटीज ने जो ये मुहिम की शुरुवात की है लाइफ सिटीज जिस तरीके से आयांश की मदद करने की कोशिश कर रहा है वो कोशिश है कितनी कारगर साबित हो रही इसलिए अब मैं आयांश की मां से सबसे पहला सवाल यही पूछना चाहूंगी मैम कि जब से कल हमारे चानल पर आपकी वीडियो पब्लिश हुई उसके बाद से आपने क्या फर्ट देखा क्या लोग सामने आए डोनीशन्स में कुछ बढ़त हुई की नहीं बिलकुल मैम सबसे पहले तो आप लोगों को मैं धन्यवाद कहना चाहती हूं क्योंकि जब से आप लोग पहुँचे हैं मैम तब से उसके बाद भी काफी तीन-चार मीडिया वाले आए जो कि हमारा टीवी पर दिखाया गया आप लोग से इंस्पायर होकर बहुत लोगों ने ये काम बढ़चर कर किया तो मैम इससे हमें भरोसा हो रहा है कि हम उस मुकाम तक पहुच जाएंगे कि मेरे बच्चे को इंजेक्शन लग जाएगा मैम और इसमें मैम बहुत सारे लोगों ने हेल्प करा है जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि हमारी मेड या फिर दूर दूर से जो टैक्सी ड्राइवर्स जो मिडल क्लास या लोवर क्लास मतलब सारे लोग मैम बढ़चर कर हिस्सा ले रहे है हमारे अपार्टमेंट के भी जो लोग है वो लोग भी मैम काफी ज्यादा हिल्प हमारी कर रहे है और फिर आप लोग कल जब आए उसके बाद से मैम हमारा जो अमाउंट है उसमें मैम बीस लाख के आसपास बडोतरी हुई है तो ये अगर मैम ऐसा चलता रहा और आप लोग इतना सही हो करते रहेंगे तो ये अमाउंट मैम हम लोग पहुच जाएंगे और मेरा बच्चा मैम मेरे साथ रहेगा जा कल जब से वीडियो पब्लिश हुई है उसके बाद से आम लोगों के अलावा क्या कोई बड़ी लोग बड़ी चेहरे भी आगे आकर मदद कर रहे हैं जैसा कि मैम अभी आपने देखा हमारे हाँ विधायक जी आ उन्होंने अभी अभी तुरंत मैम पचास Collins रुपए से हमारी मदद की वो पर्सनली उन्होंने मदद की तो ये मैम हमारे लिए बड़ी बात है ना क्योंकि पर्सनली उन्होंने मदद किया वो सरकार से के थूरू तो अपना करवाएंगे ही। इन्होंने ये पर्सनली हमारी मदद की, हमारे बेटे के लिए किया। क्योंकि मैम ऐसा नहीं होगा, तो बेटा मेरा हमारे बीच नहीं रह पाएगा। तो मैम इसलिए मैं तो बहुत बहुत जादा थैंक्यू आपको कहना चाहती हूँ क्योंकि आप लोग के कारण ही मैम ये सब पॉसिबल हो पा रहा है और एक मा मतलब जो ये मन में बैठा ली थी कि अब मेरा बच्चा मेरे पास नहीं रहेगा क्योंकि डे बाई डे मैम ये बैक जारा है अब मैम थोड़ा बहुत विश्वास हो रहा है कि हां अब मेरा बेटा मेरे पास रहेगा एक आखरी सवाल यही करना चाहूँ जीए ये वीडियो देख रहें जो लोग अब लगातार आयांश को देख रहें उसे पहचान रहे है उन लोगों से आपकी क्या आपिल ह सर मैं और मैम आप लोग जो भी है आप लोग मेरे लिए भगवान की तरह काम कर रहे हैं मैंने भगवान को नहीं देखा लेकिन आप लोग इंसान होकर भगवान के रूप में मेरे लिए आये हैं क्योंकि अब तक आप लोगों ने जो भी सयोग किया है चाहे वो एक रुपए से हो सो रुपए से हो एक लाग से हो मैं हमेशा आपकी शुक्र गुजार रहूंगी और आगे भी इस मुहीम को बढ़ाना है ताकि जो हमारा मैम टारगेट अमाउंट है जो सोला कडोर है वहां त हम आज के लिए भी बहुत बड़ा ये गिल्टी होगा कि एक डिजीज जिसका हमें पता है कि इतना कौस्टी है उसका हम इलाज नहीं करवा पा रहे है तो ये हमारे लिए और सब के लिए मैम एक गिल्ट छोड़ जाएगा तो इसलिए मैं मैं हाँ जोड़कर सबसे करती हूँ कि जैसे आप लोगों ने सहयोग दिया है वैसे आगे इस सहयोग को बनाए रखे ताकि एक माँ अपने बच्छे को अपने पास जिंदगी भर रख सके अंत में बस इतना ही कहना चाहूंगे कि बात एक रुपए की या एक लाग की नहीं है बात आपकी सोच की है आपके कोशिशों की है कि आप किस तरीके से आयान की मदद करना चाहते हैं उस तक अपना सहयोग पहुच आना चाहते हैं लोग पांच रुपए से लेकर पांच ल करें धन्यवाद और आप लोग इतना सहीयोग करते रहेंगे तो यह अमाउंट में हम लोग को पहुच आएंगे आप लोग मेरे लिए भगवान की तरह काम कर रहे हैं जो भी सहीयोग किया है चाहे वो एक रुपए से हो सो रुपए से हो एक लाग से हो मैं हमेशा आपकी शु कर सबसे निवेधन करती हूं कि जैसे आप लोगों ने सहीयोग दिया है वैसे आगे इस सहीयोग को बनाए रखे कर दो कर दो